अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो ये खबर आपके काम आ सकती है। जब मोटापा बढ़ता है, पेट की चर्बी भी बढ़ने लगती है। यह एक ऐसी समस्या है जिससे ज्यादातर लोग परेशान हैं और इसे कम करना चाहते हैं। हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि पेट के आसपास जमा fat को कम करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इसके लिए एक सही डाइट और फिजिकल एक्टिविटी बेहद जरूरी है। देश के मशहूर आयुर्वेद डॉक्टर अबरार मुल्तानी के अनुसार लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव करके वजन और पेट की चर्बी को कम किया जा सकता है। आइए खबर में जानते हैं बेली fat कम करने के लिए आयुर्वेदिक डॉक्टर के महत्वपूर्ण टिप्स। एक, गुनगुना पानी पिए। डॉक्टर अबरार मुल्तानी कहते हैं कि जब भी आपको प्यास महसूस हो तो हमेशा गुनगुना पानी पीने की कोशिश करें। गुनगुना पानी मेटाबॉलिज्म को एक्टिवेट करता है और वजन कम करने में मदद करता है। इससे न केवल body हाइड्रेट होती है बल्कि पेट पर जमा अतिरिक्त वसा घट जाती है। पानी के अलावा फल और जूस का भी सेवन करें। दो, डिनर में कम कैलोरी लें। डॉक्टर अबरार मुल्तानी कहते हैं कि लंच में अपनी नियमित कैलोरी का 50% सेवन करें, क्योंकि इस समय पाचन शक्ति मजबूत होती है। डिनर में कम से कम कैलोरी लें और शाम सात बजे से पहले रात का खाना खा लें। इससे बेली fat नहीं बढ़ता। साथ ही रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट जैसे मिठाई, मीठे पेय और तलीय खाद्य पदार्थों से दूर रहें। तीन, सूखे अदरक का सेवन वजन कम करने में सूखा अदरक भी कारगर है। सूखे अदरक के पाउडर में थर्मोजेनिक एजेंट होता है जो fat बर्न करने में फायदेमंद है। आप पानी में सूखे अदरक के पाउडर को उबालें और सेवन करें। यह मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और अतिरिक्त fat को बर्न करता है। इसके अलावा पेट की चर्बी कम करने के लिए आप अपने नियमित आहार में अदरक शामिल करें। चार, त्रिफला का सेवन जरूरी। डॉक्टर अबरार मुल्तानी कहते हैं कि पेट की चर्बी घटाने के लिए त्रिफला एक कारगर उपाय है। त्रिफला शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है और पाचन तंत्र को मजबूत करता है। पेट की चर्बी घटाने में त्रिफला चूर्ण प्रभावी है। इसका नियमित सेवन करना चाहिए। कब्ज की समस्या से राहत पाने के लिए आप गर्म पानी में एक चम्मच त्रिफला चूर्ण मिलाकर रोजाना पिएं। यहाँ दी गई जानकारी किसी भी चिकित्सीय सलाह का विकल्प नहीं है। यह सिर्फ शिक्षित करने के उद्देश्य से दी जा रही है।